इस वीडियो में मैं आपके साथ सब की ओरी Airdrop के कलेम की अपडेट शेर करने के लिए जा रहा हूँ देखो आज इसका कलेम जो है वो यहाँ पे स्टार्ट होगा तो आपने अपने जो टोकन है वो यहाँ पे कलेम करने हैं कैसे आपने अपने जो token हैं वो यहाँ पे claim करने हैं, यह मैं आपको इस वीडियो में step by step बताऊँगा, और कितनी आपकी यहाँ जो gas fees है, वो यहाँ पे लगने वाली है, वो भी आपको यहाँ पे बताऊँगा, देखो token को claim करने के लिए, पहले जो इन्होंने यहाँ पे बताया था, कि आपकी जो KYC है, वो यहाँ पे होनी चाहिए, और minimum आपके पास यहाँ पे 1000 यहाँ पे जो points है, वो यहाँ पे होने चाहिए, और इसमें तीसरी चीज जो यहाँ पे add की गई है, वो मैं आपको जो यहाँ पे बताता हूँ, देखो आपकी जो email है, वो यहाँ पे verified होनी चाहिए, यानि कि आपने यहाँ पे KYC की हो, और आपकी जो email है, वो भी यहाँ पे verified होनी चाहिए, और minimum आपके पास यहाँ पे 1000 यहाँ पे जो points है, वो यहाँ पे होने चाहिए तो आपने अपने जो points हैं वो यहाँ पे कैसे check करने हैं कि आपके पास कितने points हैं और KYC के बारे में देखो मैं आपको telegram में काफी मर्तबा बता चुका हूं कि आपने अपने जो KYC है वो यहाँ पे कर लेनी है अब आपने अपने जो token है वो यहाँ पे कैसे claim करने हैं तो वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं सबसे पहले देखो आपने telegram में आना है telegram में आओगे तो यहाँ पे आपको जो link होगा वो मिलेगा आपने link को copy करना है और उसके बाद आपने कीवी ब्रोजर या मिसिस ब्रोजर में जाना है और यहाँ पे जाके आपने इसका जो link होगा वो यहाँ पे डालके open करना है जैसे आप यहाँ पे link डालके इसको यहाँ पे open करोगे उसके बाद आपने अपने जो यहाँ पे wallet होगा को यहाँ पर connect करता हूँ जैसे आप अपने wallet को यहाँ पर connect करोगे देखो आपने यह जो network होगा इसको आपने यहाँ पर switch करना है और देखो token को claim करने के लिए आपके पास यहाँ पर based network में 3-4 dollar के यहाँ जो Ethereum होने चाहिए तब जाके आप अपने जो token है वो यहाँ पर claim कर पाओगी तो यह आपने manage कर लेना है उसके बाद देखो नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा switch network option तो आपने यहाँ पर switch network के उपर tap करके यह जो network होगा आपने इसको यहाँ पर switch कर लेना है उसके बाद देखो उपर आपको यहाँ पर मिलेगा equity claim आपने यहाँ पर equity claim के उपर click करना है यहाँ पर देख सकते हो जैसे आप यहाँ पर equity claim के उपर tap करोगे उसके बाद देखो अब आपने यहाँ पर अपने जो token होंगे वो यहाँ पर claim करने होंगे अभी आपको आपके जो token होंगे वो यहाँ पे claim कर पाऊगे और यह आपने कैसे check करना है कि आपके यहाँ पे कितने points हैं तो वो भी आप यहाँ पे check कर सकते हो देखो उपर यहाँ पे click करना जब आप यहाँ पे उपर यहाँ पे click करोगे और जो भी आपके यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे यह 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 आपके यहाँ पर देखने को मिलेंगे तो ये तीन चीज़ें जो है वो आपकी यहाँ पर होने चाहिए उसके बाद ही आप अपने जो यहाँ पर टोकन है इनको आप यहाँ पर कलेम कर पाओगे तो जैसे ही आप अपने जो token होंगे वो यहाँ पे claim कर लोगी उसके बाद आप इन token को bybit exchange पे जाके sale कर सकते हो अगर हम बात करें token की price की तो यहाँ पे मैं search करता हूँ SQT और उसके बाद यह आप यहाँ पे देख सकते हो अभी जो token की price चल रही है यह आप देख सकते हो 0.025 जो है एक जो token की price है वो यहाँ पे चल रही है ठीक है देखो फिर भी आपको यहाँ से एक अच्छा profit हो जाएगा जिन लोगों ने यहाँ पे अच्छे से भर किया है तो उनको एक अच्छा profit होगा बाकिस हवाले से इसके जो भी update वोगरा होगी तो वो मैं आपको टेलीग्रामे बता दूँगा आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को भी जोइन कर लेना है